दर्शकों नमस्कार, खास मुलाकात इस कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपका होस्ट संजय मीरे। दर्शकों, आज INBCN के स्टूडियो में खास मुलाकात इस कार्यक्रम के लिए शहर के एक ऐसी पर्सनैलिटी आई हुई है जिन्हें हम सब पहचानते हैं और उनको वे किसी परिचय के मोहताज नहीं है, लेकिन आज हमारे बीसीएन के स्टूडियो में आए हुए ऐसी पर्सनैलिटी का नाम है तन्हा नागपुरी जी। तो तन्हा नागपुरी जी से हम खास मुलाकात इस कार्यक्रम में लेके कई बातें करेंगे, कई उनके उनसे सवाल भी पूछेंगे, हर सवाल के वे जवाब भी देंगे, ऐसे हम उम्मीद करते हैं। तन्हा जी, सबसे पहले आपका खास मुलाकात इस कार्यक्रम में स्वागत करते हैं। और दर्शकों, जैसे कि हमारे कार्यक्रम की यह परंपरा होती है कि आए हुए मेहमानों का हम परिचय करवाते हैं, तो मैं तन्हा जी नागपुरी साहब के बारे में यही बता देना चाहता हूँ कि तन्हा जी, आपका जो जन्म हुआ उन्नीस सौ तिरपन में nagpur के पांढराबोड़ी में आपका जन्म हो चुका है और आपकी जो शिक्षा है दसवीं कक्षा पास ऑफ है। इतना नहीं तो बैंक ऑफ इंडिया में पिछले अठारह वर्षों से आपने दफ्तरी इस पद के लिए भी कामकाज किया है। उन्नीस सौ तिहत्तर से लेकर अब तक यानी दो हज़ार बाईस तक के यानी पचास वर्ष तक आपने कवि, शायर, गीतकार ऐसे कई पदों को आपने विभूषित किया है और समाज के दिलों पे राज आपने किया है। और आपका जो पसंदीदा शायर है, शायर जो है, यूँ तो शायर तो इस भारतवर्ष में कई है, लेकिन अगर बेस्ट शायर के बारे में यदि बात किया जाए तो तन्हा नागपुरी साहब आपके बेस्ट शायर है साहिर लुधियानवी जी, जी ये आपके बेस्ट शायर है। और साथ ही साथ अब तक के आपके द्वारा लिखित दो किताबें छप चुकी है, तीसरी किताब आने को है। दर्शकों, इनकी जो दो जो किताबें छप चुकी है, छप चुकी है, उसमें की पहली है मैं और मेरी तन्हाई और मछली के आंसू। ये बहुत ही भावनात्मक इन्होंने दो किताबें लिखी है। तीसरी किताब बहुत जल्द मार्केट में आने वाली है, उसके बारे में भी हम इनसे बात करेंगे। और अब हम सीधा रुख करते हैं इन्हीं के पास और सर खास मुलाकात में फिर से एक बार स्वागत करते हैं। और ये रहा खास मुलाकात का पहला सवाल।
स्वागत।
ये बताइए कि आपके जीवन सफर, जो आपका जीवन का जो सफर रहा, काफी संघर्ष भरा रहा, परिपूर्ण रूप से रहा है और आपने कई वर्ष तक आपकी जो जीवन है आपने फुटपाथ पे गुजारा है। ऐसी क्या बात हुई थी कि जिसके चलते आपको बचपन से लेके कई वर्षों तक फुटपाथ पे रहना पड़ा? क्या कहना चाहोगे?
संजय जी, ज़िंदगी में सभी को खुशियाँ नहीं मिलती है, सभी को परिवार का कहीं ना कहीं भाग्य नसीब नहीं होता है। मैं एक दलित परिवार में, शूद्र परिवार में, अपने जो भी घर में यानी माँ बाप के घर में पैदा हुआ हूँ।
आर्थिक स्थिति से कमज़ोर होने के नाते, घर बराबर न होने के नाते, बहुत सी त्रासदियाँ होने के नाते और घर में बड़ा होने के नाते बहुत सी चीज़ें मुझे सहन करनी पड़ी।
क्या
माँ बाप से मेरा पटा नहीं करके मैं बाहर निकल गया और से दूर दुराते ज़िंदगी कहती है ना, जैसे भिखारियों की होती है, उस तरह से मैं फुटपाथ पे रहा हूँ, संघर्ष किया हूँ, रिक्शा चलाया हूँ, बूट पॉलिश किया हूँ, एंटीरस पॉलिश किया हूँ। से मुझे पाला पड़ा है आदरणीय संजय जी कि मैं आपको बोल नहीं सकता हूँ कि जो उल्हाने, जो लोगों के जो ताने सुनता था, उस ताने के अंदर में भी मुझे कहीं ना कहीं प्रताड़ना होती थी। माँ बाप से तो मैं बहुत दूर हो गया था, मगर कहते हैं ना, जो ज़िंदगी के अंदर में कहीं ना कहीं वो एक पालनहार होता है, उसके ऊपर उसका साया रहता है। कुछ ऐसा ही करते करते कुछ मुझे अच्छे लोग मिले ज़िंदगी के अंदर में। मैं वहीं से मुझे कविता की प्रेरणा मिली और कवि ऐसी ऐसी हस्तियाँ है जो मेरे पास में संपर्क में आई। आपको बता दूं संजय जी, उस ज़माने में मेरे पास में आकाशवाणी के जो श्याम शेंडे साहब है, डायरेक्टर थे, वो मेरे पास में अपना तामझाम लेके आए और मेरी nagpur आकाशवाणी से बहुत बड़ी इंटरव्यू उन्होंने दी है।
जी।
अभी स्वर्गीय हो चुके हैं, जिनके नाम से बहुत बड़ा स्मारक है, आज सुरेश भट्ट, वो मेरे पास में आके बैठते थे।
जी जी।
एस एन मनोहर जी जाते थे, श्रीपाद भालचंद्र जोशी, उल्लास मनोहर, अमर रामटेके, ये जितने भी जो विद्वत लोग थे सब मेरे दायरे में आकर कहीं ना कहीं मेरे से वाबस्ता रहते थे, मित्रता रहती थी।
हम्म हम्म।
तो इन्हीं को साथ में कविता का पाठक कहीं ना कहीं वर्ग मेरी कविता को धीरे धीरे शेरो शायरी में सुनने लगे, तो मेरा नाम धीरे धीरे बढ़ने लगा और बढ़ते बढ़ते ही संघर्ष से मैं फुटपाथ से थोड़ा सा लोगों के परिचय मेरा इसी में बढ़ते गया, तो लोगों में मैं तन्हा तन्हा बोलते बोलते मैं खुद को ही तन्हा नागपुरी समझने लगा।
बिल्कुल बिल्कुल। तन्हा नागपुरी जी ने जिस अंदाज में ये जो बात बयां की है वो मतलब कभी सोच में डालने वाली है कि ज़िंदगी में ऐसे भी संघर्ष आते हैं, मगर संघर्ष जब भी आए तो वो अपने लिए आगे के लिए तरक्की की कामयाबी, एक सीढ़ी, एक मंजिल ज़रूर लाती है। बशर्ते हमें संघर्ष करना चाहिए और हर आए हुए संघर्ष का सामना करना भी बेहद ज़रूरी है। सर, ये तो रहा आपका फुटपाथ भरा जीवन, जो जैसे कि आपने संघर्ष से परिपूर्ण आपका रहा है, लेकिन जब बैंक की बात आती, रोजगार की बात आती, क्योंकि पिछले अठारह वर्षों से आप बैंक ऑफ इंडिया में दफ्तरी का जो काम किए, तो वो आपको बैंक में नौकरी कैसी मिली, ये मेरा एक सवाल था। और दूसरा सवाल तन्हा नागपुरी साहब ये भी है कि उस समय में नागा बाबा ओंकार दास, इन इनसे भी आपकी जो मुलाकात हुई थी, तो उनसे क्या प्रेरणा मिली, क्या कहना बताना चाहोगे आप?
संजय साहब, बात यह है कि जब मैं फुटपाथ के दिनों में बहुत गरीबी में रहता था, जो भी लोग हैं वो मेरे पास में आते थे, मगर बैंक ऑफ इंडिया के एक साहब आए थे जो मुंबई से आए थे, उनका नाम था जे जी कामत।
जी। हम्म।
उनकी पत्नी मुझे फुटपाथ पर सोते हुए देखकर बड़ा वो द्रवित होती थी। उन्होंने अपने पति से कहा कि यार कहीं भी, अरे इसको कुछ भी करो, ड्यूटी पे लगाओ।
ओके।
तो वो अधिकारी मेरे पास में आकर बार बार गुजारिश करते थे कि आप हमारे बैंक पे आओ, हम ड्यूटी पे लगा देते।
हम्म।
तो मैं ज़रा हेकड़ मुड़ का था या मेरा से उनसे बराबर बातचीत नहीं हो पाती थी, तो मैं अनदेखा कर देता था।
संजय जी उसी दौरान मुझे नागा बाबा ओंकारता से हनुमान जी के मंदिर में मिले।
जी।
वो ग्यारह दिन तक उन्होंने वहाँ पे तपस्या की, गोबरी लगाकर दोपहर बारह बजे से जेठ के महीने में शाम के पाँच बजे तक बैठते थे।
हम्म।
हनुमान जी के मंदिर के पास वो चीता आ रही, जब वो उठते थे तपस्या से तो उनको मैं भभूति की लगाता, ये लगाता था, वो लगाता था, कुएँ से पानी निकाल कर कहीं ना कहीं देता था। उनको ही मैंने कहा था कि बाबा मुझे अपना चेला बना लो, तो उन्होंने मुझे सवा लाख की मांग की थी कि सवा लाख लेके आ तब तेरे को मैं चेला बनाऊंगा। बात यहाँ पे ये रह गई, इधर बैंक के मैनेजर मेरे को आकर कहना कि ड्यूटी में लग जाए ऐसा बोलते थे। आखिरी में जब उनका तप खत्म हुआ, इनके सेवा से मैं जब उनको भभूति लगाता था, तब वो बोले तन्हा जी अब तो आपके जीवन में परिवर्तन हो रहा है। तन्हा जी बोले हमने जानबूझ के आपको सवा लाख रुपए इसलिए बोले कि अगर हम आपको वहाँ पे जिला कांगड़ा ले जाते तो सवेरे साढ़े चार बजे आपको आपको कोई ना कोई चिमटे से उठाते थे मार के, हजारों गाय आपको दोहने लगाते थे, सैकड़ों उपले आपको थापने लगाते थे, ठंडे पानी से नहलाकर आपको आरती में खड़ा होना पड़ता, ये सारी त्रासदी आप सहन नहीं कर सकते थे। चिमटे की मार मामूली नहीं होती है, गायों के खूर अगर आपको लग जाए तो आप वहीं पे गिर पड़ते थे। ये सारी बातें बताया, मगर अब तो परिवर्तन हो रहा है। मैं समझ नहीं पाता था ये क्या हो रहा है करके, और जब मेरे को समझ में आया तो मैं पाँव पे गिर गया कि उसी दिन मेरे को बैंक का लेटर साहब ने खुद ला के दिया था। तो ये एक साथ में कुछ तो भी मेरे साथ में कुदरत ने कहो, ऊपर वाले ने कोई चमत्कार के नाते कराया करके मैं आज उनका भी नाम लेता हूँ कि भी बैंक की ड्यूटी लगाने में शायद वो सेवा भी मेरे काम आई है। और से आदरणीय जो बैंक ऑफ इंडिया के बहुत बड़े साहब थे, वो भी मेरे पास आकर उनके घरवाले ने बोला करके ड्यूटी लगा दी है। ये कोई मेरे लिए गौरव की बात थी, मेरे तकदीर को बदलने वाली बात थी।
बिल्कुल, वरना आज अगर ड्यूटी की बात की तो कई ऐसे देश के और राज्य के शहरों के गली से लेकर दिल्ली तक के कई ऐसे युवा साथी हैं जो बेरोजगार की कतार में खड़े हैं, मगर ना प्रशासन का ध्यान है ना सरकार का ध्यान है, रोजगार तो लोगों को मिल नहीं रहा है। लेकिन उस जमाने में, उस दौर में तन्हा नागपुरे जी को बैंक में नौकरी मिलना ये सबसे बड़ी उपलब्धि थी। तन्हा जी, कवि बनना एक पैशन का काम होता है, क्योंकि कोई भी काम पैशन के बिना पूरा नहीं होता। तो कवि की प्रेरणा कैसे आपको मिली और क्यों लगा कि मैं आज इसमें पूरा खुद को झोंक दूं?
आदरणीय संजय जी के जब मैं फुटपाथ के दायरे में रहता था तो बड़े बड़े साहित्यकार की किताबें कहीं लाइब्रेरी से लाकर, कहीं फुटपाथों से कहीं मिल जाए तो खरीद कर लाता था, पढ़ता था। साहित्य के अंदर में अगर आपको जो भी अच्छा लगे उसको आत्मसात करिए। और कभी कभी वो गाना बजता था उस दौर में तो मैं ज़िंदगी का साथ निभाता चला गया हर फिक्रों को। तो साहिर जी के वो कि हर फिक्रों को जब उड़ाने की जब वो बात करता था तो हमने जीने की क्यों नहीं बात करना चाहिए।
क्या बात।
कि बर्बादियों का शोक मनाना फजूल था, बर्बादियों का जश्न मनाता चला गया। ये लाइन ने मुझे कहीं ना कहीं प्रेरणा दी है। और से साहित्य के प्रति मेरा रुझान रहने से मैं कुछ तो भी लिखता था, लोगों को सुनाता था, कुछ ना कुछ लिखा था लोगों को सुनाता था।
हम्म, हम्म।
तो दोस्त लोग या कहो मेरे को चाहने वाले लोग बोलते थे तन्हा जी इनको आगे बढ़ाओ ना, मेरे को मंच नहीं मिलते थे।
तन्हा जी इसको आगे बढ़ाओ ना, तो मुझे कहीं ना कहीं चाहने वाले कहीं महफिल में मेरे को पढ़ने नहीं देते थे, मगर होता है कहीं ना कहीं परिवर्तन होता है। तो कुछ मंचों पर मुझे आगे बढ़ने का मौका मिला और जाने के बाद में वहाँ काव्य पाठ करने के बाद में उनको मेरी कविता अच्छी लगी। विद्रोही मिजाज की कविता थी। विद्रोही मिजाज की कविता का मतलब क्या है कि शीशा टूट भी जाए तो कंचों में चला करता है, शायर अच्छा हो तो मंचों में चला करता है। ये बात जरूर नहीं कि चुनकर आया तन्हा, चुनाव हार भी जाए तो पंचों में चला करता है। तो ये सारी जो चीज़ें थी धीरे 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 लोगों के जहन में आती गई और आने के बाद में ही ये मौत तो कितनी खूबसूरत है कि लोग तेरा चेहरा देखने को मेरा कफन उठाए, कि लोग, लोग धीरे धीरे मेरे प्रति प्रभावित होते गए।
क्या बात
और से आदरणीय संजय जी के मैं nagpur में ही नहीं, nagpur के कई दिल्ली तक, बिलासपुर तक, कई ये सारी चीज़ें मैं, अ, क्या बोलते हैं, कविता के माध्यम से एक अलग ही प्रबोधन करने लगा।
मतलब देख सकते हैं आप।
सामाजिक चिंतन के अंदर में बाबा साहब के विचारों की कविता, सामाजिक चिंतन के बाहर भी अनेक महापुरुषों की कविता, उनकी जयंती है, उनके पुण्य स्मरण के अंदर में मुझे बार बार बुलाने लगे। और सर ड्यूटी तो खैर एक रोजी रोटी का सहारा था, वो तो हो गया था मालिक ने, मगर एक कविता के माध्यम से जो मुझे और सामाजिक क्षेत्र में काम करने के नाते जो मुझे ख्याति मिली है वो अविस्मरणीय है।
जी। बिल्कुल बिल्कुल, जैसा कि इन्होंने कहा कि मृत्यु, मृत्यु का भय हर किसी को लगता है कि मौत कब आ जाए, मौत से हर कोई भागते रहता है, मगर मौत के ऊपर जिस प्रकार से इन्होंने जो पंक्तियाँ लिखी है, शायद मौत भी कांपे। क्योंकि तन्हा जी आपके बातों से ही एक चार पंक्तियों से मुझे भी एक पंक्ति याद आ रही कि मरने के बाद भी मैं एक बोझ और करूँगा, लोग पैदल चलेंगे, मैं उनके कंधों पे चलूँगा, ऐसा भी मरने वाले ने कहा है।
स्वागत है, स्वागत। क्या बात।
और, अ, तन्हा जी ने जो एक बात कही है काफ़ी महत्वपूर्ण है कि आज क्षेत्र कोई भी हो, जहाँ भी हम कामकाज करते हैं, अगर हम अच्छा कामकाज करते हैं तो हमारे बाकी के जो साथी लोग होते हैं, जो अच्छे रहते हैं, जो बड़े दिल वाले होते हैं, वे हम, हमारी पीठ थपथपाते हैं और हमें अच्छा मोटिवेट करते हैं, प्रेरणा देते हैं। मगर जिनको हमारी अच्छी बातें नागवार गुजरती है, जिन्हें पट्टी नहीं है, वे लोग हमेशा टांगे खींचने का काम करते हैं। और तन्हा नागपुरी इस कवि के बारे में भी यही बात उनके जीवन में हुई थी। जब वे अपनी कविता किसी को पढ़ने के लिए देते थे या कुछ चार लोग में जब बात करना चाहते थे तो उनको मुंह बंद रखने की सख्त ताकीद भी दिया करते थे।
जी जी जी
कहने का मतलब आपके पर कहीं ना कहीं छांटने का काम, आप में जो हर हुनर ये है, जो हुनर है आप में, उस हुनर को रोकथाम करने का काम कुछ ऐसे जिसको नथद्रष्ट कहते हैं, कुछ ऐसे लोगों ने भी किया, लोग भगवान उनका भी भला करे।
यस।
तो हमने तन्हा नागपुरी साहब से, जो कि कवि है, इनसे कई विषयों को लेकर हमने बातचीत की। दर्शकों, हम एक, अ, सवाल सर आपसे ये भी पूछना चाहते हैं कि यूँ तो जैसे संगीतकार होते हैं, कोई राइटर होता है, साहित्यकार होता है, मगर कवि, कवि एक ऐसा शब्द है जो सबके दिलों को जीतता है और कवि की कविताओं को लोगों को पढ़-, सुनने के लिए अच्छा लगता है। लेकिन कवि बनने के लिए क्या कोई एकेडमी ज्वाइन की थी? आपको कवि बनने की प्रेरणा कहाँ से मिली नागपुरी साहब?
माननीय संजय जी, कवि बनने के लिए कोई क्या बोलते हैं, जैसे कोचिंग क्लास होते हैं, पढ़ाते हैं, ऐसा कहीं जाना नहीं पड़ता है। वो उसके सामाजिक चिंतन में अगर कोई प्रादुर्भाव उसके ज़िंदगी का कहीं ना कहीं थकासा हो, संघर्ष का हो या प्रेरणा का हो, तो वो कहीं ना कहीं इस शब्द अगर उसको मिलते हैं, शब्द अगर अमानत बन के उसके जज्बात में आते हैं तो वो लिखते रहता है। अब लिखना भी कोई मामूली बात नहीं है, अगर उसको भाते हैं, अगर शब्द अगर जैसी कौड़ी भर आटे की चींटी कैसी बाहर निकलती है, वैसी भी उसके शब्द अपने अंतःकरण से निकलते रहते हैं। और वाकई में वो कवि है, अगर उसके मन में कोई पीड़ा है तो पीड़ा के कुछ करुणा है तो करुणा के कुछ शब्द अगर निकलते हैं, और वो शब्द जैसा चित्रकार अपने चित्र को कहीं ना कहीं तुलिका में उकेरता है, जैसे कोई अल्पना है, कोई छोटी छोटी बालिकाएं अपने घर के सामने रंगोली में डालती है, उसी तरह से एक कवि जो होता है अपने शब्दों के माध्यम से कुछ लिखता है, तो लिखने के बाद में वो समरसता में आता है तो कविता बन जाती है और उसको पढ़ाने वाला कोई नहीं रहता है। वो तो ऊपर वाले की कुछ मेहर रहती, माँ सरस्वती की कुछ कृपा रहती करके उसके शब्दों से कुछ ऐसी कुछ बातें निकल जाती है कि जो विस्मित करने वाली लगती करके उसको कवि कहते हैं।
लेकिन कवि में जो गमक जो रहता है, मतलब दो शब्दों को लेके उसकी जो सही एक जो पंच लाइन जो तैयार होना चाहिए, जो लोगों के दिलों तक पहुंचे, वो कैसी कला आप उसको कैसे किस नज़र से देखते हो?
नहीं, वो तो अध्ययन से आता है ना कि देखो गालिब जी ने क्या लिखा, साहिर जी ने क्या लिखा, शकील जी ने क्या नहीं, जिन जिन पुराने हस्तियों ने कलम के माध्यम से सामाजिक समरसता को जो भी अपने नगमों के माध्यम से पैगाम दिए, उसके अभ्यास से आता है।
जी।
आपको इसकी स्टडी होना चाहिए, नीरस से नीरस रचना का भी आपने पाठ करना चाहिए। अगर आप एक ही अपने ही विचारों को लेकर लोगों पर थोपेंगे तो कविता में कहीं ना कहीं रस नहीं रहेगा। लेकिन आप औरों को भी सुनते हैं, औरों के विचारों को, जैसा फिल्म दुनिया के गाने आप सुनते हैं, उनके मिसरे कैसे रहते हैं, उनके काफिये कैसे रहते हैं, उनके बंद कैसे रहते हैं, उनके मुखड़े कैसे रहते हैं, ये सारी चीज़ों को जब तक आप अभ्यास नहीं करोगे, और आपको अंतःकरण से आना चाहिए, ये सारी चीज़ें जब आपके पास मनानुकूल होंगी तभी आपके आत्मसमर्पण की कविता सामाजिक चिंतन में एक नया आईना बनकर चलेगी। और वो मेरे को जमता है करके मालिक ने मेरे को कुछ दिया है, और मैं तो तरन्नुम में अपनी खुद की भाव रखता हूँ।
ठीक, काफ़ी अच्छी जानकारी तन्हा नागपुरी जी ने उन्होंने दिया है। इनका यह मानना है कि कवि बनने के लिए हृदय स्थली से यह आवाज़ आना चाहिए, अपने रूह की जो आवाज़ है जब वह हमारे कंठ से निकलती है, हमारे मुख से जो शब्द निकलते हैं वो अपने आप में एक होते हैं, जिसे इन्होंने भगवान की कृपा कहा है। और इस प्रकार के कवि की कविताओं को लोग बड़े प्यार से सुनते हैं, क्योंकि कवि के कवि जो कवि रहते हैं उनकी जो कविताएं जो रहती है काफ़ी भावपूर्ण रहती है इस और समाज के लिए काफ़ी एक अच्छा दिशा देने का काम कवि लोग करते हैं। लेकिन ये तो रहा कवि का काम। लेकिन तन्हा नागपुरी जी, मैंने देखा कि आप कवि के साथ साथ एक कार्यकर्ता के रूप में भी काफ़ी आंदोलन और काफ़ी बढ़ चढ़ कर हिस्से ऐसे लेते रहते हो। मेरा सवाल ये था कि वर्तमान की स्थिति में यदि हम भारत देश की बात की जाए, भारत के राजनीति की बात की जाए, तो भारत की राजनीति वर्तमान स्थिति में किस दिशा में पहल कर रही है या जा रही है?
संजय जी, ये आज का जो विद्यमान सियासी जो दौर चल रहा है वो लोकतंत्र का नहीं है, ठोकतंत्र का चल रहा है, तानाशाही का चल रहा है, हमारे आपके जज्बात पर कुठाराघात करने का चल रहा है, हमारे मस्तक के ऊपर में कहीं ना कहीं ने क्या बोलते मनमानी के हथौड़े मारने वाला चल रहा है।
जी।
ये जो सरकारें जो चल रही है आपके हमारे मानस पर आजकल जितना भी चित्र इनके देखो तो कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं विकृत दिख रहे हैं। मैंने पहले भी कहा है कि जो सरकारें हमारे आज़ादी के दायरे की थी, आज़ादी के बाद से चौदह तक थी, वो सरकारों को देखो और अभी विद्यमान सरकारों को देखो, कहीं ना कहीं आपको बहुत फर्क दिखेगा। आज जब चुनकर आते हैं आदरणीय मोदी जी तो कहते हैं कि हम आपके खाते में चौदह लाख डालेंगे, एक धेला नहीं मिला। जैसे चुनकर आते हैं मैनिफेस्टो में कहते हैं कि हम जितना भी विदेश में गया है धन, काला धन सबको लाकर आपको एक एक पाई का हिसाब देंगे, एक धेले का भी हिसाब नहीं मिला। आज अरबों खरबों रुपए के जो बड़े बड़े उद्योगपति या व्यापारी या सौदागर जो बनते हैं वो लेके भागे हैं, विदेशों में जाके स्थायी हो गए, माल्या से लेके क्या नीरव मोदी से लेके और भी ललित मोदी से लेके, ये सारे सारे जो मान्यवर लोग लोगों के नज़र में होंगे, मगर आज बैंकों का जो पैसा लेके भागे, इनको लाने का जो मादा इन्होंने रखे तो, तो आज तक किसी को लाया नहीं है।
तन्ना जी, मैं बीच में रोकना चाहूँगा, क्या आपको लगता है कि बड़े-बड़े जो राजनेता लोग जो होते हैं वे लोग लुभाए, लुभावने वायदे करते हैं चुनाव के समय पे, चुन के आते हैं और बाद में उन्हें वही करना पड़ता है जो उनको खुद को अच्छा लगे?
नहीं, ये तो फिर ज़्यादती होगी ना, आप बोलते कुछ है, दो मुँह के सांप जैसी बातें होगी ना। अरे आप सच्चाई अगर अपने मतदाताओं को अगर सही समय पे अगर आप कोई चीज़ दे नहीं सकते हो तो बोलते काहे को? मतदाता तो नहीं तो हाथ जोड़कर तो या आपके गले में पड़कर तो कुछ मंगा नहीं था। आपने चुनाव जीतने के लिए नए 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 सब्जबाग और नए नए गुमराह करने वाले वादे हमारे सामाजिक दायरे में मतदाता को सामने की है, हर बड़े बड़े महापुढारियों का नाम लेके की है, महापुरुषों का नाम लेके की है, तो आपको जचना चाहिए ना। आप बोलते क्या, करते क्या हो? जब आपको अगर सामाजिक दायरे के अंदर में गरीबों का हित साधने का अगर आपके पास में कोई विकल्प नहीं है, इनके बढ़ोतरी का कोई ना कोई आपके पास में मानस नहीं है, तो बोलते काहे को? हमने थोड़ी बोला। अरे हमको लगा था कि भी आप चौदह लाख रुपए दे रहे करके गरीबों ने खाते खोले, हमको लगा भी कि आप ब्लैक मनी ला रहे करके हम देख रहे थे आज नहीं तो कल लाएंगे। अरे आपने तो आदर ने ये भी बोला था कि हम दाऊद को भी पकड़ के लाएंगे, क्या उसके तो शादी उनके परिवार को तो कहीं ना कहीं हिस्सा साधने में आप जाते हो। मेरा मतलब ये नहीं कि आप पकड़ के लाए कि नहीं करके, मगर आप जो बोलते हो उस पर कहीं कहीं ना कहीं खरे उतरे हो क्या? मैंने वैसे भी बोला है आपको संजय जी कि ये बड़े बड़े ब्रिज बनाने से, बड़े बड़े ये सामाजिक संतुलन में नए नए कारनामे लाने से इससे कोई क्या बोलते हैं, इंसानियत का भला नहीं होता। इंसानियत का भला हुआ कि जब हमारे देश का एक भी आदमी भूखा न सोए, हमारे पास पड़ोस का कोई रोता हो बच्चा हो उसको दूध मिले, उसकी माँ की अगर तबीयत खराब है आपके पास का कोई जाकर दवाखाने में भर्ती करे, हर आदमी को कहीं ना कहीं न्याय मिलना चाहिए। किसको न्याय मिल रहा है? जो पूंजीपति है उनको आप बढ़ा रहे हो, जो जिनके पास साधन नहीं है उनको आप दबा रहे हो, तो ये कैसा है?
यही रामराज्य है क्या आप लाने की बात किए थे?
ये तो देश की बात हो गई जो आपने बखूबी और बेबाक के साथ बात करते हुए कहा है। जहां विदर्भ की बात आती है, विदर्भ की यदि बात किया जाए तो मैंने ये भी देखा हूं कि पिछले कई वर्षों से जो विदर्भवादी लोग थे और जो विदर्भ के जो नेता है उनके साथ में कंधे से कंधा मिलाकर आपने विदर्भ के लिए हर आंदोलन किया है। मैंने तो यहाँ तक के देखा हूँ कि कुछ पुलिस ने, अ, जो लाठीचार्ज जो किया था, एक पुलिस की आपने लाठी भी ऐसी पकड़ी हुई थी। क्या कहना चाहोगे, क्या विदर्भ को सही मायने में न्याय मिल रहा है या न्याय मिलेगा? क्या, क्या कहोगे आप तन्हा जी?
संजय साहब, विदर्भ देते करके हमारी पिछली सरकारों ने संसद में ये पारित भी किया हुआ है।
जी।
बृजलाल बियाणी से लेकर तो हरिकृष्ण अग्रवाल से लेकर तो क्या बोलते हैं बापू जैने से लेकर जो भी हस्तियाँ पुरानी थी, आज वो सब लोग कहीं ना कहीं भगवान को प्यारे हो गए विदर्भ को मांगते मांगते। और जिन लोगों पे हमने दाव लगाते कि विदर्भ देंगे, आदरणीय धोटे जी भी जाके दिल्ली में राखी इंदिरा जी से मंगवा लिए, जिनके एक आवाज़ पे पूरे दुनिया बंद होती थी। अरे मतलब कहीं ना कहीं महाराष्ट्र बंद होता था, हमको उनके प्रति बहुत नाज था, मगर कुछ ऐसे वक्त आ गया कि वो भी कहीं ना कहीं इस मसले को उतारे ठंडे बस्ते में चले गए।
जी।
तो जिन पे हमने दाव लगाया था वो घोड़े ही कहीं ना कहीं फिसड्डी निकले, तब उसके लिए क्या कह सकते हैं। तन्हा नागपुरी भी इस आंदोलन में कहीं ना कहीं किसी के कभी धोटे जी के माध्यम से, कभी अहमद कादर के माध्यम से, कभी चटप या भगवान को प्यारे हुए नेहरू जी के माध्यम से अग्रणी भूमिका में, छोटे मोटे भूमिका में रहा है। मेरे को लगता है कि विदर्भ मिलना चाहिए। विदर्भ क्यों नहीं मिलना चाहिए संजय जी? सारे संसाधन हमारे हैं।
लेकिन, अ, तन्हा जी, अ, जब भारतीय जनता पार्टी और शिवसेना का जब युति का शासन था तो उस समय में शिवसेना के सुप्रीमो, अ, बाला साहब ठाकरे जी, इन्होंने ये कहा था कि विदर्भ कतई अलग नहीं होगा, बल्कि महाराष्ट्र में विदर्भ रहकर विदर्भ का विकास किया जाएगा। क्या आपको लगता है कि महाराष्ट्र में रहकर विदर्भ का विकास सही मायने में हो रहा है?
नहीं नहीं, आदरणीय बाला साहब ठाकरे ने जब ये स्टेटमेंट दिया था उस पीरियड में रामटेक की एक सभा में वो भी कहा था कि मैं विदर्भ के प्रति कहीं ना कहीं सोचूंगा और मैं झुकता हुआ माप भी आपको दूंगा, विदर्भ को झुकता हुआ माप दूंगा, मगर वो बातें अब गौन हो चुकी। विदर्भ की बातें हम करने जाओ इन बड़े बड़े नेताओं से। मैं एक कार्यक्रम में चंद्रकांत खैरे जी से बोला था, औरंगाबाद के सांसद है, उनके जन्मदिन पे, उनके पत्नी के जन्मदिन पे वहीं पे था, तो बोले तन्हा जी विदर्भाची गोष्ट नको करा।
जी, जी। हम्म, हम्म।
ऐसी है ना, कहने के लिए मैं अपमान के लिए नहीं बोल रहा हूँ, मेरे बड़े भाई जैसे वो बहुत बड़े नेता है, वो सामाजिक बहुत बड़ा नाम है, तो कहीं ना कहीं हमको रोक दिया जाता है। अरे हमको तो जय भीम बोलने से रोका जाता है, तो हम क्या बोले आपको। ये जो बड़े बड़े जो हस्तियाँ है ना, सिर्फ कि बाबा साहब का चित्र लगा के, महात्मा गांधी का चित्र लगा के सिर्फ राजनीति को भुनाने के लिए और मुंडी से घुमाने का काम करते हैं। तो सियासत को भुनाने वाले आज विदर्भ को कहीं ना कहीं सत्ता में जाते हैं तो वहाँ पे चुपचाप बैठे रहते हैं, विदर्भ की बातें को वहाँ पे छोड़ देते हैं और निकलने के बाद में रास्ते के पे आके हमको आपको आगे करके आंदोलन करते हैं। आदरणीय गडकरी के पास में चटप जी, अरे आदरणीय गडकरी साहब ने चटप जी को, उमेश चौबे जी को पाँच सौ रुपये के डॉक्यूमेंट्स पर लिख के दिया था तो मैं चुनकर आया तो आपको विदर्भ देता हूँ।
चौबे जी मरने के पहले तक एक एक पत्र गडकरी जी के दरबार में भेजते रहे कि कब दे रहे विदर्भ, कब दे रहे विदर्भ। हम, मैंने भी इस मसले पे उनके बंगले पे चुन के आने के बाद एक ही बार गलती से चले गया था तो बात किया था, उनका मूड को अजीब था। बोला आदरणीय आपने तो कहा था त्या गोष्टीवर बोलायचं नहीं मैंने। बोला आदरणीय आपने मेरे को विवेक ओबराय के साथ कार्यक्रम में मैं जब बैठा था तब आपने आके बोला था कि तना नागपुरी में चुन के आने के बाद याद दिलाना, मैं सत्रहवें दिन आपको पश्चिम nagpur की झोपड़पट्टी का मालिकाना हक दूंगा। मैंने थोड़ा सा उनको याद दिलाया तो वो भी मसले पे थोड़ा सा वो मेरे को थोड़ा सा तेवर उनके बदले दिखे, तो मैं, मेरी क्या औकात है उनके सामने ज़्यादा बात करने की। वहाँ पे कामदार डॉक्टर खड़े थे, वहाँ पे अश्विनी जिचकार खड़ी थी, मैं खामोशी से निकला। उसके बाद मैं आज तक साहब के बंगले पे नहीं गया। कभी आदरणीय गडकरी साहब आज भी मेरे नेता है, मिलते तो नमस्ते दुआ कर लेता हूँ, मगर उन्होंने मेरे को बहुत कुछ कहा है, उन पर मेरे पे एहसान है, देवेंद्र जी के एहसान है। देवेंद्र जी भी विदर्भ के मसले पे एक बार नाना पटोले उनके साथ में था, सुधीर मुनगंटीवार साथ में था, ये भी मोर्चा लाए थे, मैंने भी समर्थन दिया था। मगर सर ये जब सरकार पे चले जाते हैं, सरकार के मायने जब उनको जब मालूम पड़ जाते हैं और उनके पीछे शिवसेना हो गया और भी कुछ ऐसे ऐसे दल है कि रहने दो ना, बोलते विदर्भ का मसला ठंडे बस्ते में डाल कर रखो ना, तो सर उनको अपने राजनीति के दिन कहीं ना कहीं आगे बढ़ाना है करके इस मसले के प्रति गंभीर नहीं रहते और हमारे वादों के प्रति वो कहीं ना कहीं परिपूर्णता नहीं दिखाते करके हम नाराज हुआ जाते।
बिल्कुल, तना नागपुरी जी ने जिस प्रकार से बताया कि यदि क्या, जब बातें निकली है केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी की, जो मुझे भी तनाजी याद है कि बड़का चौक का वो दिन था जब बड़का चौक में उनकी रैली आ रही थी, जब उन्होंने का पूरा पूरा लश्कर उनके साथ में था, कार्यकर्ता का हुजूम उमड़ा था, बहुत ज़्यादा कार्यकर्ता थे, घोषणा चल रही थी। ऐसे में वहाँ पे उनकी गाड़ी रुकी और उस समय में उन्होंने सबके सामने में ऐलान किया था कि यदि मैं चुन के आता हूँ, मैं उसकी गवाह हूँ, मेरे, मैं भी उस समय में था, मैं, अ, रिपोर्टिंग करने गया था कि यदि मैं चुन के आता हूँ तो यकीनन मैं विदर्भ को अलग जरूर करूंगा, विदर्भ वेगळा करीलच आणि जे मी बोलतो ते मी करतो, जो मैं बोलता हूँ वो मैं करता हूँ, ऐसा भी उन्होंने कहा था।
यस सर, यस सर, जी जी,
इतने नहीं तो देवेंद्र फडणवीस जी ने भी विदर्भ के लिए कई आंदोलन किया थे, मोर्चे निकाले, लेकिन आखिरकार एक ही बात ध्यान में आ रही है कि लुभावनी वादे वायदे किए जाते हैं, चुनाव आते ही बड़े-बड़ी घोषणाएं होती है, मगर अंदर में यदि देखा जाए तो राजनेताओं के चुन के आने के बाद के जो कामकाज है वो इस काम के प्रति ढाक के तीन पात जैसे दिखाई देते हैं।
मोर्चा
अपनी बातों पे वे अटल नहीं रहते, इसलिए कहीं ना कहीं अब लोगों का भी भरोसा ऐसे राजनेताओं के ऊपर में उड़ रहा है, चाहे फिर वो कोई भी पक्ष का हो, कोई भी पक्ष का हो, राजनेताओं ने संभल कर बात करना चाहिए, ना कि बड़े-बड़े लुभावनी वादे करना चाहिए और नागरिकों को कभी भी मूर्ख बनाने की कोशिश न करें, क्योंकि ये पब्लिक है, ये सब जानती है अजी अंदर क्या है, अजी बाहर क्या है।
बाहर
तो ये तो थी विदर्भ के बारे में तना जी, एक बात और भी देखने में लिए आए कि संविधान की यदि हम बात करें, क्या आपको लगता है कि सही मायने में देश का जो कामकाज है, जो प्रशासन है, क्या संविधान के पद चिन्हों पे चल रहा है, कामकाज हो रहा है?
बिल्कुल नहीं हो रहा संजय साहब। जो सरकारें हैं संविधान को तो सिर्फ सरकार चलाने के लिए सामने एक रख देते, जैसे गीता को रख देते कि हम सही सही बोलेंगे, कुरान को रख देते सही सही बोलेंगे, मैं अपमान के लिए नहीं बोल रहा हूँ। उसी तरह से ये नेता लोग, जो राजनेता लोग जब मंत्री बन जाते, सत्ता में जाते तो रख देते हैं, उसके प्रति बहुत सहिष्णुता दिखाते, प्यार दिखाते, आदर दिखाते, मगर नए नए अनुच्छेद बनाकर, नए नए क्या बोलते विधान बनाकर, हाँ नए नए प्रावधान बनाकर वो उसको बदलने का ही मानस रखते हैं। जो बदलने का मानस रखते हैं वो संविधान के प्रति क्या प्यार रखेंगे? अरे संविधान बाबा साहब का था, बाबा साहब ने सारे समाज को एक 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 माला में पिरोने का काम किया था। आप मन के ही तोड़ रहे हो, अरे मन के तोड़कर वो असम में अलग आग लगाते हो, नागालैंड में अलग लगाते हो, उत्तर प्रदेश में अलग लगाते हो। अरे जो भारत के जो छब्बीस उनतीस राष्ट्र है उसके अंदर में कहीं ना कहीं संविधान का जिक्र लेकर आप उसके अंदर में एक नए नए फतवे देते रहते हो, तो ये संविधान का अपमान है। संविधान के प्रति अगर आपके मन में सही प्यार है तो, तो लोकतंत्र के जो कायदे वायदे जनता से आपने कि उसको पूरा करो। हमने थोड़ी कहा था कि पेट्रोल का भाव बढ़ा, हमने थोड़ी कहा था। अरे इलेक्शन तक आपने बंद करके रखा था। जैसे उत्तर प्रदेश के इलेक्शन खत्म हुए तो दुनिया भर का आपने रेट बढ़ा दी। एक तरह से सामाजिक चिंतन में देखा जाए तो हमारे जेब पे डाका डालने का काम आप कर रहे हो। अरे छोटा सा कुछ नहीं हो गया, उधर कारपोरेशन वाला लेके टैक्स लगा देता है, इधर भी अभी चुनाव जान दो, इधर वो नल वाला अपना टैक्स लगा देता है। अरे जो देता है उसी को आप लूट रहे हो ना। और जो झोपड़पट्टियों में फोकट का नल लेता है, जो लोग फोकट का पानी वापरते हैं और कभी टैक्स नहीं देते और दुनिया भर के सारे साधन अपने घर में कर लेते हैं, उनके ऊपर में वाह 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 अपना वोट बैंक बना के रखते हो। ये बिल्कुल नहीं चलेगा। किसी को माँ का कहते हो, किसी को मौसी को कहते हो, ये भेदभाव हमको नहीं चलेगा। हमने कांग्रेस का भी राज देखा है, मनमोहन जी के ज़माने में भी पेट्रोल के भाव इतने नहीं गए थे। अरे संजय साहब को क्या बताओ, ये भाई ये सुस्मिता जी क्या स्मृति ईरानी जी मेरे जंतर मंतर पे वो सिलेंडर का भाव थोड़ा सा क्या बढ़ गई, कांग्रेस को दुनिया भर का कोस रही थी, दुनिया भर का कोस रही थी। मगर आदरणीय सुस्मिता जी आज आप मंत्री हो, अभी तो आपके सामने पेट्रोल के भाव या रसोई गैस के बढ़ते हुए क्या बोलते सिलेंडर के भाव आपको दिखाई नहीं देते, आपको महिलाओं की त्रासदी रसोई घर में क्या हो रही दिखाई नहीं देते, आपको छोटे छोटे बच्चे के चेहरे मासूम दिखाई नहीं देते, आप कौन भूख के अभाव में मर रहा है वो दिखाई नहीं देते, आपको सिर्फ मोदी जी का एक नए नए कपड़े कैसे पहनने का एक स्मार्टनेस कैसा है सिर्फ वही दिखाई देता है। नहीं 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 नहीं, अरे आप मोदी जी आपके प्रति जमाने को एक नाश्ता का नहीं, नए इंकलाब के साथ में, नई बहार के साथ में नया सैलाब लेकर मोदी जी आए, यही सैलाब है। और लोगों के आंखों से आप आंसू बहा रहे हो, ये सैलाब नहीं है, ये सही में देखे जाए लोकतंत्र का है और संविधान की धज्जियां उड़ाने का अपमान है। जो आप कर रहे हो वो हमारे को और किसी को मानू किसी को भी पसंद नहीं आएगा। इसलिए मोदी जी आप संविधान के बनाए हुए अधिकारों का हनन मत करो तो अच्छा है।
बिल्कुल, तना जी ने जिस प्रकार से बताया है ये काफ़ी गंभीर विषय है, क्योंकि आज दुनिया दुनिया के पूरे भारतवर्ष के लोग जो है नागरिक है सही में महंगाई को लेकर बहुत परेशान है। घर के गृहिणी का जो एक बजट था वो पूरी तरह से बिगड़ चुका है, यानी कमाना चवन्नी और खर्चा एक रुपया जैसा हो गया है। एक रुपये से कहीं ज़्यादा हो गया, पाँच रुपये बोला तो भी बड़ी बात नहीं हो सकती, क्योंकि डीजल के भाव महंगे हो चुके हैं, रसोई गैस के हो चुके हैं, पेट्रोल के हैं, सब्जी के दाम बढ़ चुके हैं, खाने का जो मामूली तेल रहता है उसके हो चुके हैं। इतना नहीं तो जब टैक्सेशन की बात आती है तो लोग अपने घर का टैक्स बाकायदा एनएमसी को देते हैं और बहुत ज़्यादा बढ़ के आता है उनके बिल। लाइट की बात करें तो उनकी भी बिजली के बिल भी बढ़ के आ रही है, लेकिन उन लोगों से रिकवरी कभी नहीं करते या उन लोगों के पास अधिकारी जाते नहीं। यदि जाते हुए हैं तो एडजस्टमेंट करते हैं वो, क्योंकि आज भी शहर के कई ऐसे बड़े बड़े बंगले हैं, कई ऐसे बड़े बड़े हॉस्पिटल्स हैं, कई ऐसे बड़े बड़े नामी गिरामी रेस्टोरेंट्स हैं, बड़े बड़े ऐसे प्रतिष्ठान हैं जहाँ पे रोज़ाना बहुत ज़्यादा वैट में उनकी बिजली जलती है और वे टैक्स भी नहीं देते, कई वर्षों से बकाया है, बावजूद उसके उनसे रिकवरी नहीं की जाती, मगर एक मीडियम उससे भी छोटे आदमी से जरूर रिकवरी की जाती है।
बहुत जी सर।
इधर पैसा नहीं है, महंगाई बढ़ रही है, ऐसे में गरीब खाएगा क्या और खिलाएगा क्या? इस और प्रशासन ने, राज्य सरकार ने बिल्कुल ध्यान देना चाहिए, केंद्र सरकार ने भी ध्यान देना चाहिए, क्योंकि बढ़ती महंगाई ये एक चिंता का विषय है, क्योंकि लोगों के पास पैसे नहीं आ रहे हैं, रोजगार तो सरकार दे ही नहीं रही है। ऐसे में रोजगार सरकार ने देना चाहिए, लेकिन लोगों को अलग-अलग बातों में गुमराह करके अलग-अलग विषय आगे लाके मूलभूत जो विषय है, जो लोगों की समस्या है, उनसे उनकी नज़र कहीं दूर कहीं हटाने का काम ये शासन प्रशासन कर रहा है। इस ओर ध्यान देना यही समय की मांग है। तन्हा जी, मेरा एक सवाल ये था कि आप कविवर्य है, कवि है, आप सब लोगों में छाए हुए हैं, आपको हर कोई जानता है, nagpur नहीं, विदर्भ नहीं, महाराष्ट्र में जानता है पूरे कि तन्हा नागपुरी ये nagpur के कवि है, आपके सम्मान भी किया जाता है। बावजूद उसके मेरा सवाल ये था कि कलाकार के कोटे में एमएलसी आपको क्यों नहीं बना पाए, क्या वहां दिक्कत आई थी?
सर मेरे तरफ से कोई आदरणीय गडकरी जी ने नाम नहीं रखा, मेरे तरफ से कवाड़े जी ने नाम नहीं रखा, मेरे तरफ से देवेंद्र जी ने नाम नहीं रखा, मेरे तरफ से मुत्तेमवार जी ने रखा। अगर ये आज हम विकास हमारे ठाकरे साहब, अरे मेरे तरफ से कोई बोलने वाला कोई वाली नहीं होने के नाते तन्हा नागपुरी कलाकार कोटे में बैठता है, उस जगह में मनोनीत हो सकता है। मैं बोला ना छोटे समाज का आदमी, चर्मकार समाज का आदमी हूँ। अरे आज मैं जात पे नहीं जा रहा हूँ, आप बाबा साहब के किसी, अ, क्या बोलते हैं अम्बेडकर समाज के आदमी को हाँ नवाजते हो तो कभी कभी हमको भी नवाजो ना, हम भी तो आपके कहीं ना कहीं कैटेगरी में आते हैं ना, बाबा साहब के संविधान में हम बैठते हैं ना। और हम कलाकार कोटे में होने के नाते मैं दलित मित्र हूँ, कभी हूँ दलित मित्र हूँ, और तो सामाजिक संघर्ष के अंदर में मुझे बहुत सारे इनामात मिले हुए हैं। आज विदर्भ गौरव मेरे को मिला हुआ है। तो ये सारी चीज़ें जब आप दे सकते हो तो छोटे से चीज़ पे आपको क्यों नहीं भेज सकते? आप यहाँ पे क्या है, घड़ियाल नहीं चलता तो मगरमच्छ को बुला के लाओ, वहाँ पे भी खपा देते हो ऐसे लोगों को। तो नहीं नहीं, हम ऐसे नहीं है। हमको तो लगता था कि तन्हा नागपुरी को आप लोगों ने बुलाना चाहिए राज्यपाल जी के कोटे से, कहीं ना कहीं उनके अधिकार है कि कवि को, कलाकार जो भी है तो राज्यपाल जी के कोटे से उसको वहाँ पे मनोनीत कर सकते हैं। आदरणीय ठाकरे साहब चाहे तो उसको मनोनीत कर सकते हैं। अरे ये उनके पास में क्या बोलते हैं, अधिकार है, प्रोटोकॉल है, तो वो कर सकते थे। अब मेरे नसीब में साहब मालूम है आगे क्या लिखा है, नहीं जाना हुआ संजय साहब तो मैं आज तक तन्हा रहा हूँ, वैसे भी तन्हा ही हूँ। क्या मिले तो मुट्ठी पर चना नहीं तो वो भी मना है, ऐसा अपना जीवन है।
अच्छा तन्हा साहब, तन्हा आ, मैं भी एक तनाव के ऊपर से मुझे एक बात और भी एक पूछना था कि वैसा आपका सही नाम क्या है? तन्हा नागपुरी ये क्या सही नाम है क्या आपका कोई और भी उपनाम है?
नहीं नहीं साहब, तन्हा नागपुरी मेरा जो नाम है ना, ये उपनाम है, तकल्लुस है मेरा वाला।
जी।
मेरा चिंधू कर रहा सोनबर से, यानी चिंतामणि बोलते बोलते चिंधू आ गया। तो बचपन में मेरे को रख दिया था, आना गाना समझ के ऐसा नाम रख दिए थे। क्या है भाई समझ के सब भाई परिवार के लोग मर जाते थे। किसी ने बोला कि ऐसे उल्टे सीधे नाम रखो, बोले कि ताकि तो उसका दिमाग टेढ़ा चले। अब मैं कितना टेढ़ा चलता हूँ, सही चलता हूँ, बाद में की बात है। मगर आज जो कवि होने के नाते आज मैं बदल चुका हूँ। मेरे पिताजी के यानी घर का सरनेम जो सोनबर से था, उसको आज कोई अरे मेरे को पहचानते ही नहीं है। तो तन्हा नागपुरी के नाम से ही मैं सामाजिक क्षेत्र में और से कविता के क्षेत्र में और से अन्य अन्य क्षेत्रों में जो मेरी पैठ है, तो इसी के नाम से होने से ही संजय साहब आज मेरा सम्मान कहीं ना कहीं बढ़ जाता है। और अब मैं भी तन्हा तन्हा बोलते तो तन्हा होने हो ही गया हूँ ना, nagpur का होकर के नागपुरी हो गया हूँ।
गुड।
तो बहरहाल अच्छा हो गया nagpur का हूँ, रामपुर का रहता तो रामपुरी हो जाता था, ऐसा नहीं होना चाहिए करके मैं बोलूँ।
काफ़ी अच्छी बात उन्होंने कही है। तन्हा जी, सामाजिक समरसता को लेके आपका दायित्व क्या है?
सामाजिक समरसता में साहब मैं पहले भी कहा हूँ कि सामाजिक समरसता के अंदर में हम लोगों ने चिंतनशील होना चाहिए। जो साहित्य के प्रति रुझान रखते हैं उन्होंने साहित्य के प्रति होना चाहिए, जो सियासत के प्रति होती है उसके सियासत के प्रति होना चाहिए, मगर जो इंसानियत के प्रति रहती है उन्होंने इंसान। मैं अगर मेरे पास पड़ोस में आपको पहले ही कहा है कि भी मैं गरीब हूँ, गरीबी से निकला हुआ एक छोटा सा किरदार हूँ। अगर मेरे को लगता है कि भी मेरे ए, कुछ आगे बढ़ने से अगर उसको मदद करने से इसकी झोपड़ी का एक छोटा सा झोपड़ा अगर बनता है तो कहीं ना कहीं वो रह लेगा, मगर वो झुग्गी झोपड़ी को तुम और एक लात मार के तोड़ोगे तो समरसता नहीं होगी। आप बड़े बड़े बुलडोजर चला के बने बनाए मकानों को तोड़ोगे तो समरसता नहीं होगी। आज छोटी सी बात पे ईडी का सहारा लेके उसको बर्बाद करने पे तुले हो तो उसको समरसता नहीं कहते, इसको एक तरह से मनमानी कहते हैं और एक तरह से कानून का कहना कि खिलवाड़ कहते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो आज देखने को मिल रही है। आज संजय साहब से मेरा नहीं पट्टा करके पुलिस वाले पीछे लगा दो, अरे साले दारू वाले के पीछे कोई नहीं लगते, जो गांजा बेचते उसके पीछे कोई नहीं लगते, जो गलत काम करते उसके पीछे कोई नहीं लगते, अरे दाऊद कितने साल से भागा है उसके पीछे कोई नहीं लगते, मगर जो हम गरीब लोग हैं, अरे आपने ही हमको कोई प्लाट दिया करके हमने वहाँ बनाया है, कोई नेहरू जी की योजना बनाया कि अटल जी की योजना में बनाया, किसी न किसी महापुरुषों की योजना में जो बने बनाए घर है उस पर भी अगर आप ला के कहीं बुलडोजर आज चल रहे हैं। आज योगी जी पूरे उत्तर प्रदेश में बुलडोजर के नाम से प्रसिद्ध हो चुके हैं। आज जहांगीरपुर में कितने बुलडोजर जो हिंसा में कितने किया कि नहीं किया, उनके घरों को तोड़ने का जो मानस आप दिखा रहे हो, ये आदरणीय समरसता नहीं है, ये ज़्यादती है। समरसता के नाम से कहीं ना कहीं धब्बा है। हाँ, ये सियासी ये कहीं ना कहीं आपका वकार दिखाने का एक जलजला है। ये जलजला आज कहीं ना कहीं मानस पर, हमारे अंतरात्मा पर एक कचोट रहा है। अरे गरीब लोग अगर विध्वंस हो जाएंगे तो जाएंगे कहाँ है? आप बसा तो नहीं सकते हो। किसी शहर ने कहा है ना, कई साल लग जाते हैं एक मकान बनाने में और आपको थोड़ी भी रहम नहीं आती उजाड़ने में। तो ये जो है, तो ये जो काम आप कर रहे हो वो समरसता का नहीं है संजय साहब, एक तरह से देखा जाए तो ज़्यादती का परिचय है, ज़्यादती का परिचय है।
तो और इत-, और इस तरह की जाति नहीं होना चाहिए, ऐसा तना नागपुर जी इनका कहना है। तना जी, खास मुलाकात इस कार्यक्रम में अब आखिरी का सवाल ये है कि इस समय में तमाम लाखों दर्शक INBCN के आपका ये प्रोग्राम आपको स्पेशली गौर से देख भी रहे हैं और सुन भी रहे हैं। ऐसे हमारे तमाम दर्शकों के लिए यदि आप मार्गदर्शन करना चाहोगे या आप कवि हो तो कवि की क्या कुछ दो पंक्ति कविता हो जाए।
मैं कुछ पंक्तियाँ याद आई करके संजय साहब भाई साहब के सामने आपके दर्शकों के लिए दे रहा हूँ कि मैं जहाँ पर रहता हूँ वहाँ इंसान नहीं पलते, मैं जहाँ से गुजरता हूँ वहाँ शैतान मिला करते हैं। और जब से मैंने अवतार की दौड़ से अपना नाम वापस लिया है तब से मुझे चाहने वाले इंसान मिला करते हैं, तब से चाहने वाले मुझे इंसान मिला करते हैं। और एक छोटा सा एक कलाम आपके बीच में रखूंगा कि भूखे पेट की ख्वाहिश पे क्या बेच के खाएंगे, ये भूखे पेट की ख्वाहिश पे क्या बेच के खाएंगे, वक्त आए नुमाइश का माँ बेच के खाएंगे।
बिल्कुल बिल्कुल।
इंसानियत के तकाजों पे जब बिकेंगी गैरत तब पत्थर के फरमाइश पे खुदा बेच के खाएंगे। ये चांद, ये चांद तू ले जा अपने सितारों को कहीं, वरना बेचने वाले तेरा आसमां बेच के खाएंगे। चमन के फूलों पे, चमन के फूलों पे कई भौरे टूट पड़ेंगे, पतंगे अपनी हवस पे शम्मा बेच के खाएंगे। न जाने, न जाने किस जमाने की बदगुमानी लिए हम अपनी औकात के सारे निशा बेच के खाएंगे। महंगाई में, महंगाई में जब कुछ भी नहीं रहेगा बिकने को तो फकत लाश का उठता धुआं बेच के खाएंगे। सारी खुदाई बेचकर दैरो हरम के मारे काशी बेच के खाएंगे, काबा बेच के खाएंगे। सारी खुदाई बेचकर दैरो हरम के मारे काशी बेच के खाएंगे, काबा बेच के खाएंगे। और देश की एकता अखंडता को मार करके गोली, देश की एकता अखंडता को मार करके गोली, सरफिरे सारे भारत को नंगा बेच के खाएंगे। और सुकरात के मानिन तू जल्दी जहर पी ले तन्हा, कि सुकरात के मानिन तू जल्दी जहर पी ले तन्हा, नहीं तो कातिल तेरे दर्द की दवा बेच के खाएंगे। ये भूखे पेट की ख्वाहिश पे क्या बेच के खाएंगे, वक्त आए नुमाइश का माँ बेच के खाएंगे, माँ बेच के खाएंगे, माँ बेच के खाएंगे, माँ बेच के खाएंगे। साथियों, आज BCN चैनल के माध्यम से आज जो भी दर्शकों ने मुझे सुना है, मेरी छोटी सी मुलाकात आदरणीय संजय साहब ने लिया है, उनका भी मैं शुक्रगुजार हूँ। भाई इमरान जी का जिन्होंने यहाँ पे मुझे बुलाकर जो नवाजा है, और सारे स्टाफ लोगों का भी मैं कहीं ना कहीं शुक्रगुजार हूँ कि जिन्होंने मेरे जज्बात को कहीं ना कहीं नुमा करने का जो समय दिया है, मुझे बुलाकर जो सम्मान से नवाजा है, सचमुच काबिल तारीफ़ है। और दर्शकों, मेरी कविता के माध्यम से कहीं आपको आत्मबोध होता है, मेरे शब्दों के माध्यम से कहीं आपको चिंतन में होता है, तो उसके लिए मैं आपका कहीं ना कहीं अभिवादन करता हूँ और शुभकामनाएं देकर अपने शब्दों को विराम देता हूँ। धन्यवाद। जय भीम, जय भारत।
तो दर्शकों, आप थे खास मुलाकात इस कार्यक्रम में आए हुए आज के हमारे मेहमान तना नागपुरी कवि, जिन्होंने बखूबी के साथ बात करते हुए तमाम हमारे सवालों के जवाब दिए और हर पहलुओं पर उन्होंने रोशनी डाली है कि किस प्रकार से भारत देश की वर्तमान स्थिति चल रही है, कहाँ जा रहा है हमारा देश, महंगाई किस कदर बढ़ रही है और, और बाकी का जो कामकाज है वो किस तरह से बढ़ रहा है, बेरोजगारी का क्या आलम है, गुंडागर्दी कितनी पनप रही है, लॉ और कानून जो है वो किस तरह से अपने आप में कोलैप्स होते हुए नज़र आ रहा है, संविधान को कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत खतरा सा बना हुआ है और कवि क्या होता है, कवि की कविताओं से वो शब्द, वो अल्फाज एक तीर के जैसे होते हैं जो सीधा अगर किसी के दिल में चले जाए, बच जाए, टकरा जाए तो क्रांति होना लाजमी है। तो दर्शकों, आप थे तन्हा नागपुरी जी। अगली बार फिर खास मुलाकात इस कार्यक्रम में हम फिर किसी एक नए साहित्यकार, कवि, लेखक इनसे आपको जरूर रूबरू करवाएंगे। तन्हा जी, आज आप हमारे स्टूडियो में आए, खास मुलाकात इस कार्यक्रम में जिस प्रकार से आपने जो समय दिया है उसके लिए मैं बीसीएन परिवार की ओर से बहुत बहुत आपका शुक्रगुजार हूँ और बहुत बहुत आपका धन्यवाद करता हूँ।
मैं भी सर आपका आभार मानता हूँ, धन्यवाद।
तो दर्शकों, मिलते हैं फिर किसी नए पर्सनालिटी के साथ खास मुलाकात के इस कार्यक्रम में। संजय मीरे को दीजिए इजाजत। आप देखते रहिए आपका अपना पसंदीदा प्रोग्राम खास मुलाकात nagpur। नमस्कार। नमस्कार।
नमस्ते सर।